हालो अबरिबन वेलकम टू माई चैनल वांग शेन क्यूट लब स्टोरी तो चलिए फ्रेंट्स अब हम अपनी स्टोरी इस गैपलब का नेक्स पार्ट शुरू करते हैं और जो कोई चैनल पर न्यू है और अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लग रही है तो प्लीस चैनल को स अपनी मोम के हाउस में जाता है जो सिटी से बाहर एक जंगल के बीच में था जैसे ही विंग उस हाउस को देखता है तो पूरा शौक्ड हो जाता है क्योंकि उसे वह प्लेस बहुत पसंद आता है इस पेसली विंग को वहां के वह चोटे-चोटे क्यूट रैविट जिने द घर में अंदर लेकि आता है जिसे देखकर विंग तो पूरी तरीके से शौक्ड हो जाता है वो बस चारा तरप उस गर को देख रहा था और उसका मुझ तो फटा-फटा रह जाता है वो कहता है वाव यहाँ उस कितना संदर है तब ही विंग से कहता है क्या तुम्हें देखता है और इसमाल करके कहता है यह मेरे मॉम डेड है तब वांग जी वींग को उसके सूर्डर से पकड़ता है और उसे अपने सामने कर लेता है तब वह अपने मॉम डेड की फोटो की तरफ देखकर वींग के लिए कहता है मॉम डेड यह वींग है मेरी से शादी होने बाली है वींग जब यह सुनता है तो वो बड़ी बड़ी वांगों से वांग जी की तरफ देख रहा था वांग जी अपने मॉम डेड से वींग को इंटिडूस किये जा रहा था उसके बारे में बात है किये जा रहा था जिसे की warmth feel हो रही थी उसी भांग जी की बातों से बहुत अच्छा लग रहा था थूड़ी देर वो दोनों ऐसे ही उन फोटोस के सामने कड़े रहते हैं तभी भांग जी विंग का हाथ पकड़ता है और वहीं पास में रखे सोपां पे दोनों बैठ जाते हैं भांग जी और विंग वांग जी की तरफ देखता है और कहता है तो वांग जी कहता है विंग क्या मैं तुमसे कुछ पूँच सकता हूँ विंग कहता है हाँ पूछिए तभी वांग जी कहता है विंग मैंने कल देखा था तुम बहुत अफसेट थे क्या कोई बात है विंग तो एकदम शॉक्ड ह हो जाता है वो वांग ची की तरफ देखने लगता है वांग ची कहता है विंग अगर ऐसा कुछ है तो तुम मुझे बता सकते हो तभी विंग कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है तभी वांग ची कहता है विंग अगर तुम कुछ भी ऐसी बात है जो तुम मुझे से कहना चाहते हो तो तुम कह सकते हो, विंग क्या तुम इस रिस्ते से कुछ नहीं हो, वांग विंग जब ये सुनता है, तो वो अपनी बड़ी बड़ी आँखों से वांग जी की तरफ देखने लगता है, उसे सुबह अपने मॉम डैड की सारी बातें याद आने लगती है, तभी वो वांग विंग की सरफ तरफ बस देखे जा रहा था, तभी वांग जी कहता है, विंग एने कुछ पूछा है, विंग कहता है, विंग कहता है, विंग को कहता है, विंग मेरी बात सुनो, अगर ऐसा कुछ भी है, तो तुम मुझे बता सकते हो, अगर तुमारे दिल में कोई भी बात ह तो तुम मुझसे कुल कर share कर सकते हूँ तुम्हें मुझसे कुछ भी चुपाने की जरूरत नहीं है विंग बस वांग ची को देखे जा रहा था तभी वांग ची विंग का हाथ पकड़ लेता है और विंग का हाथ पकड़ कर उस पर अपना दूसरा रात रखते हूँ कहता है विंग मेरी बात सुनो माना हमारी शादी होने वाली है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि तुम मुझसे कुछ भी ना काओ तुम मुझसे कोई भी बात share कर सकते हूँ अब भले हमारी अभी शादी नहीं हुई लेकिन तुमें पूरा राइट है अगर तुमारे दिल में ऐसी कोई बात है जो तुम मुझसे कहना चाहते हूँ तो तुम मुझसे कह सकते हूँ विंग को तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा था जब वांग जी ने विंग का हाथ पकड़ा था तो उसकी दिल की धड़कने इतनी तेज हो गई थी बहुत तेज वो तो बस विंग वांग जी की तरफ देखे जा रहा था तभी वांग जी विंग से कहता है विंग हमारी शादी बले ही ना हो लेकिन क्या हम दोस बन सकते हैं विंग कहता है क्या क्या ने जैसे ही भींग और वांग जी को ऐसे देखती है तो वो अपना गला साफ करते है वांग जी जैसे अंकल जॉन को देखता है वो भी इंका हाथ छोड़ देता है भी भी अच्छाए फिल करने लगता है उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि उसे इतना जी फिल क्यों हो रहा है वांग जी के हाथ पकरने पर उसकी दड़कने इतनी फास्ट क्यों हो गई थी उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था तभी अंकल जॉन कहते है वांग जी बेटा क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को बना दूँ तभी वांग जी उठता है और कहता है नहीं अंकल मैं कुधी कुछ कर लूँगा विंग कहता है क्या आप कुछ कुछ करोगे तभी अंकल जॉन कहते है क्यों विंग तुम्हें नहीं पता वांग जी बहुत अच्छा कुछ है तभी विंग कहता है क्या वांग जी कहता है हाँ मुझे cooking करना आता है विंग तो बस शोगिंग ली वांग ची की तरफ देख रहा था वांग ची कहता है ठीक है अंकल मैं कुदी cook कर लेता हूँ तब तक आप विंग को पूरा garden दिखा दीजिए अंकल जोन कहते है ठीक है बेटा ऐसा कहके वांग ची की तरफ चला जाता है विंग वांग ची को बस जाते हुए देख रहा था उदर अंकल जोन विंग को देखते हैं और एक smile करते हुए कहते हैं चलो विंग मैं तुम्हे पूरा garden गुमाता हूँ विंग हूं कहता है और अंकल जोन के साथ जाने लगता है वो विंग अंकल जोन के साथ पूरा garden देखता है थोड़ी दिर वो रेविट्स को देखता है और फिर उनके साथ बहुत सारी मस्ती करने लगता है अंकल जोन वींग को देख रहे थे तभी वो वींग के पास आते है और उसके पास बैठ जाते है वो वींग से कहते है वींग वींग अंकल जोन को देखता है हाँ अंकल तभी वींग अंकल जोन कहते है तुम जानते हो भांग जी कभी भी किसी से अपने दिल की बात कुछ भी शेयर नहीं करता उसके अंदर क्या चल रहा है यह कभी कोई नहीं जान सकता तुम जानते हो वो चेहरे से जितना कोल दिखता है वो दिल से उतना ही ज़्यादा अच्छा है चाहिए तुम अभी उसे नहीं जानते लेकि जिस दिन तुम जान लोगे न तुम विंग को विंग से दूर तुम वांग जी से जाने दूर जाने के बारे में सोचो बेगी भी नहीं पता है विंग अंकल जॉन की तरफ शौकिंग ली बस देखे जा रहा था विंग क्या कि क्या तभी अंकल जोन कहते हैं हाँ तुम नहीं जानते वांग जी ऐसा नहीं था वो बहुत मस्ती करता था बहुत जादा लेकिन जब से उसके मॉम डैड उसे छोड़ की चले गए उसके मॉम डैड का एक्सिजेंट हो गया वो दोनों नहीं रहे तब से वांग जी ऐसा हो ग जंटो अपनी मॉम की रूम में बैठता है लेकिन हर तक वो कभी किसी के साथ नहीं आया तुम जानते हो अपने बिरिधर सिचेंट से बहुत प्यार करता है लेकिन कभी उनके साथ भी वो यहां नहीं आना चाहता वो हमेशा के लाता है लेकिन आज पहली बार वो तुम्हें लेकिया है तुछ सुचो तुम उसके लिए कितने स्पेशल हो भींगे सुनता है तुम उससे पता नहीं क्यों एक अजीव सा फील होता है उसे अपने दिल में बहुत अजीब सी खुशी मैसूस होती है वो उनकल जोन की तरफ एक स्मैल करता है तब ही उनकल जोन कहते है मुझे लगता है वांग जी बेटा तुम्हें बहुत बहुत पसंद करता है तुम हमेशा मेरे वांग जी का ख्याल रखना वींग अंकल की तरफ देखता है और एक स्मैल करता है थोड़ी दोर वींग और अंकल जोन ऐसे ही गार्डन में बैट के बात है करने लगते है और वींग उन रेविट्स के साथ खेटता है थोड़ी देर बाद हम देखते है वांग जी बहार आता है और वींग से कहता है वींग चलो हम कुछ खाना खाते है वींग कहता है क्या आपने बना लिया वांग जी कहता है हाँ वींग कहता है तबी वांग जी कहता है अंकल जोन आप भी आईए न तो अंकल कहते है नहीं बेटा मुझे तोड़ा काम है, तुम दोनों जा, enjoy करो, ऐसा कहता है, वांग जी एक smile करता है, और वींग को लेके अंदर आता है, वो दोनों अंदर, टाइरिंग टीबल पर बैठ जाते हैं, वींग जैसे ही वांग जी, वींग के सामने खाना रखता है, वींग तो उस खाने की कुष पूरी तरीके से खो जाता है वो तो बड़ी बड़ी आंके करके बस उस खाने को देख रहा था वो वांग जी की तरफ देखता है और खाने की तरफ देखता है वांग जी की तरफ देखता है खाने की तरफ देखता है तभी वह वांग जी कहता है क्या हुआ विंग खाना तु तेस्ट करके बताओ कैसा बनाएं विंग कहता है विंग जैसे ही वो नूडल्स अपने मुझ में डालता है विंग तो बस अपने मुझ का स्वाद में खो जाता है वो कहता है वाव यह कितने टेस्टी है अपने अपने खाना बनाना कहा से सीखा मुझे तो कुछ भी नहीं आता आपको पदा है मुझे तो चाय बनाना भी नहीं आता वांग जी स्माइल करता है और कहता है तो तुम्हें सीखने की जरुद भी नहीं है भीग कहता है पर आप तो इतना अच्छा खाना बना लेते हैं आपनी कहा से सीखा तब वांग जी कहता है जब मैं चोटा था तो मैं मैं अपनी मॉम को किचिन में काम करते हुए देखता था तो मुझे बहुत मन होता था मैं अपनी मॉम को हेल्प करता था धीरे धीरे मुझे अपनी मॉम के साथ हेल्प करते करते मैं ही खाना बनाना सिग्या विंग कहता है वाव आप तो इतना अच्छा खाना बना लेते हैं तो आउंटी कितना अच्छा खाना बनाती होगे वांग जी कहता है अच्छा वांग जी कहता है अच्छा तो मेरा खाना अच्छा नहीं है विंग कहता है नहीं यह तो बहुत टेस्टी है पता है ऐसे नूडल टेस्टी तो मैंने कभी नहीं खाए पता है रस्टुडेंट में भी नहीं खाए वांग जी एक स्माल करता है और कहता है ठीक है अब तुम खाओ दोनों वो खाना एंजुर करने लगते हैं तोड़ी देद दोनों ऐसे ही खाते हैं दोनों का जब उखाना फिनिश हो जाता है दोनों वांग जी वांग जी विंग से कहता है विंग अब हमें घर चलना चाहिए विंग का मन बिल्कुल नहीं था उस घर से बाहर आने का क्योंकि विंग को पता नहीं क्यों उस गर में बहुत अजीब सा और अपना पंसा फील हो रहा था लेकिन वो जानता था कि उन दोनों को वाँ से जाना है तभी विंग भी हाँ बोलता है दोनों वाँ से निकलते हैं तभी विंग की नजर फिर से भांग जी की मॉम डेट की फोटो की तरफ जाती है वो उन दोनों को देखता है और उन्हें पता नहीं कि वो क्रीट करता है वाँग जी यह देखता है तो उसके चेरे पे एक स्माइल आ जाती है विंग कहता है चानते हैं आपकी मॉम बहुत ब्यूटिफुल है तभी वांग जी कहता है इसलिए मेरे डेट मेरी मॉम से बहुत प्यार करते थे तुम जानते हो मेरे डेट मेरी मॉम से इतना प्यार करते थे कि वो उनके विना एक पल भी नहीं रहते थे विंग वांग जी के मुँझ से ऐसा सुनता है तो वो एक स्माइल करता है डोनों सहाउस से बाहर आते हैं अपनी कार में बैठते हैं और वहाँ से जाने लगते हैं अब इवनिंग हो चुकी थी तबी वांग जी विंग से कहता है विंग मैं तुम्हें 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 कर देता हूं विंग हम कहता है विंग फूरे राष्ते बस वांग जी को ही देखता रहता है दौनों ज़्यादा बातें तो नहीं करते लेकिन वांग को पता नहीं क्यू Очень आज वांग जी के साथ बहुत अच्छा फील उआ था उसे बिल्कुल फील ही नहीं हुआ वांग जी दीरे दीरे वांग जी के चेरे को देख रहा था वींग अपनी मन में कहता है बैसे ही ओल्डे मैन बहुत जादा होट है देखने में इसे कोई नहीं बोल सकता कि यह मुझे से कितना बड़ा है कितना होट और ब्यूटिफुल है इसकी आइस कितनी ब्यूटिफुल है और इसकी लिप्स वांग इसकी लिप्स कितनी क्यूट है हाँ तभी वींग कहता है मैं यह क्या सोच रहा हूँ क्या मैं पागल हो गया हूँ मैं उल्टिमेल के बारे मैं ऐसा कैसे सोच सकता हूँ तबी वांग जी विंग से कहता है, विंग क्या देख रहे हो, क्या हुआ, कुछ भी नहीं, कुछ भी तो नहीं, तबी विंग कहता है, वांग जी कहता है, क्या मेरे फेस पर कुछ लगा है, विंग कहता है, नहीं तो कुछ भी नहीं लगा, और मैं कुछ भी नहीं देख रहा, समझे आप वांग जी एक स्मायल करता है तभी थोड़ी देर बाद वांग जी और वीं तोनों वींग के वैंसन में पहुंच आते हैं वींग के घर के सामने वांग जी कार रुपता है और वींग से कहता है वींग तुमारा मैंसन आ गया बिंग काड़ी से बाहर निकलता है और वांगची से कहता है कि आप अंदर नहीं आएंगे तभी वांगची कहता है नहीं बिंग मुझे तोड़ा काम है मुझे अपस भी जाना है बिंग कहता है पर आप तभी वांगची कहता है बिंग क्या तुम कल मेरे साथ कहीं चलोगे विंग कहता है कहा तो वांग जी कहता है तुम बस मुझे बताओ क्या तुम कल मेरे साथ कहीं चलोगे विंग को तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था वो क्या कहे वो ना कहना चाहता था लेकिन उसके मुझे हा निकल जाता है वो कहता है हाँ मैं आपके साथ चलूँगा वांग जी ये सुनता है और एक smile करता है और विंग को बाय करके वहाँ से चला जाता है विंग वांग जी को जाते हुए देख रहा था वो भी उसके चेरे पर अपने आप एक smile आ जाती है वो जैसे ही अपने घर में एंटर करता है तो मैडम यू और जैन फेमियान जैसे विंग को देखते हैं तो भी विंग के पास दोड़ कर जाते हैं लेकिन विंग के चेरे की smile देखकर मैडम यू को तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था मैडम यू विंग से कहते हैं विंग क्या हुआ है विंग कहते हैं कुछ भी नहीं मॉम अब क्या हुआ है तो उसकी मॉम कहते हैं तुम इतना खुश क्यों हो और वांग जी वांग जी अंदर क्यों नहीं आया तब ही विंग कहते हैं मैंने उन्हें बोला था, उन्हें कुछ वापिस में काम था, इसलिए वो चले गए, मैडम यू विंग को देख रही थी, विंग के चेहरे पर एक अलगी इसमाल थी, मैडम यू और जैंक फैमिया भी अपने मन में तुरी समाल करते हैं, तब ही विंग कहता है, ठीक है मो, मैं रूम में जा रहा हूँ, मुझे फ्राशन अप होना है, ऐसा कहके विंग वहाँ से चला जाता है, तब ही मैडम यू कहती है, फैमिया तुमने देखा, आज उसने हमसे कुछ भी कंप्लेट नहीं की, मुझे लगता है, तब ही फैमिया न कहते है, यू, मैंने कहा था न, उसस तोड़ा वांगची के साथ टाइम स्पेंट करने दो, वो खुद पर खुद उन दोनों के रिष्टे हो, अज जिस्ता सुधने लगेगा, मैडम यू कहती है, मुझे लगता है विंग, तब ही फैमिया न कहते है, तुमारे बेटे का कुछ पता नहीं है, उसका मूड पल पल बदलता है, तुम जानती हो ना, मैडम यू, पैमियान की तरफ गुस्से में देखती है, और बोलती है, हाँ अच्छा, मेरा बेटा, तुमारा बेटा नहीं है, पैमियान बोलते है, यू मैं तुम से बिलकुल जगडा करने के मूर में नहीं, भींग बहुत कुश है ना, त हो भी किचिन में चली जाती है, उदर हम वांग जी को देखते हैं, वांग जी, वहाँ से अपनी मेंशन में जाता है, वो जैसे अंदर जाता है, तो उसे लिविंग एरिया में सिचेन और उसके अंकल मिलते हैं, वांग जी, को अंदर जाता है, सिचेन तो और के वांग जी क कैसा रहा तुमारा, तो वांजी कुछ भी नहीं कहता, अंकल को समझ में आज आता है, के लड़का कुछ भी कहने वाला नहीं है, तबी 시청 nome, वांजी से कहते हैं, वांजी ओंगी अ ठीट, तबी और नहीं कहते है, क्यूंगी वू तुमारी डेट नहीं थी, बहुत अच्छा था उसके ब्रदर बहुत हैपी होते हैं क्योंकि वह समझ पा रहे थे कि वांग जी आज कितना खुश है वांग जी अपने ब्रदर से कहता है ब्रदर मैं फ्रेशन अप होके आता हूं उसके ब्रदर हुम कहते हैं और वांग जी सीधा अपने रूम में जाता ह रूम में जाने के बाद वो अपने बैट पर लेट जाता है और उसे वींग के वो रैबिट के साथ खेलता हुआ शहरा उसकी वो स्माइल सब कुछ याद आने लगती है पता नहीं क्यों वांग जी को इतना अच्छा फील हो रहा था वो वींग की उन च्छोटी च्छोटी चीज़ों के याद करके उसके चेरे पर जो स्माइल आ रही थी वो अपने मन में सुचता है सच में कितना क्यूट है सच में हो तोड़ा पागल भी ऐसा सुचता है और फिर वो वाश रूम में चला जाता है अब हम next day morning का scene देखते है हम morning में देखते है वींग नीचे आता है और वो अपने mom dad को breakfast table पर देखता है तब ही उसकी mom बोलती है वींग क्या तुम आज college नहीं जा रहे वींग कहता है नहीं mom मैं आज college नहीं जा रहा तो उसकी mom बोलती है क्यों तुम तो एक दिन भी college मिस करना नहीं चाहते तब ही वो कहता है क्योंकि आज मैं वो पर वो चुप हो जाता है तब ही उसकी mom बोलती है वींग क्या बात है वींग को बहुत अजीफ फील हो रहा था कि वो अपनी mom से क्या कहे वींग कुछ भी नहीं कहा रहा था तब ही वींग कहता है वो Mr. Len मुझे आज अपने साथ कई लेके जाना चाहते है mom मैडम यू जब ये सुनती है तो वो तो बड़ी-बड़ी आगे करके वींग की तरफ देखने लगती है वो कहते है क्या वींग कहते है mom आप मुझे ऐसे क्यों देख रही है तब ही मैडम यू कहते है और तुमने हा कर दिया वींग कहता है हाँ आपी ने तो कहा था कि मुझे उनके साथ तोड़ा टाम स्पेंट करना चाहिए तब ही मैडम यू कहते है अच्छा तब ही वींग कहते है इसलिए मैंने उनको हाँ कर दिया मैडम यू कि स्माल करती है वींग कहते है तब ही वींग कहते है mom आप हस क्यों रही है मैडम यू कहते है तो क्या मैं हसूं भी नहीं वींग कहते है mom आपका मुझे कुछ समझ नहीं आता ऐसा कहता है और वो खुद भी ब्लश करने लगता है मैडम यू विंग को ब्लश करती है वो देखकर तो पूरी तरीके से शौक्ट हो जाती है तो फ्रेंड्स एक्स पार्ट हम कर देखेंगे और मुझे कमेंट करके जरूर बताईए कि आपको क्या लगता है फांग जी विंग को कहा लेके जाने वाला है और आके विंग और अगर आपको इस्टूरी अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शियर करके जरूर चाहिएगा बब बाई, टेक क्यार